जब उसको डिस्क्वालिफाई किया गया विनेज जया नहीं लेकिन ऐसा लगा जैसे हमें चापू बुसेड दिया गया हो यह देश के असमीता से जुड़ा मामला था और जब यह गोल्ड आता देश गोरवानमीत होता श्री चंदर सेगर चंदर सेगर दन्यवाद सभापति मोदे आपने मुझे विट्टे विधेक पर बोलने का मौका दिया किसान मदूर रात में ठकके सो जाते हैं सपने में देखते हैं कि जीवन बदल रहा है गरीबी खतम हो रही है सुबह जब आख खुलती है तो लगता है वापिस जुका तू है ऐसा ही इस बार का बजट गरीबों के लिए था मौदे मैं अपने छेट से सुरुबात करूँगा मेरा छेतर नगीना बाड़ परभावित है कोई चर्चा नहीं हुई किसान और आम आदमी परिशान है कोई चर्चा नहीं हुई गन्ना मील समय पर पैसा नहीं देती है गुलदार ने तीस लोग की जान एक साल में लिए पिछले कोई फरक नहीं पड़ता अमीरों को उद्धोग दंदे लगाने कोई बात नहीं हुई मेडिकल कॉलिज और एम्स के निर्मान की कोई बात नहीं हुई गरामिन छेत्रों में खेलों को बढ़ावा देना स्पोर्ट कॉलिज की कोई बात नहीं हुई मौदे देश में भूमी सुधार किया जाए लाखों भीगा जमीन भूम आप्याने कब जाई हुए भूमी इन लोग को भूमी दी जाए बिजली के दाम में कटोती की जाए गरीबों को कम दाम पे जो है बिजली उपलत कराई जाए धेकेदारी पर्था सवीदा लेटर और पुरानी पेंशन भाल की जाए लोगों के पास एक तरफ सरकारी योजना चलाकर परधान मंत्री आवास योजना जो है उसके नाम पर मकान दिया जाने की बात होती है वहीं दूसरी तरफ लखनों के अकपर नगर को तोड़ दिया जाता है नभी मुंबई में के खार घर में माइक नहीं है सर बंद कर रहे हैं आ गया धन्यवाद हमारे लोग सर आर्थी रूप से बड़े कमजोर है और दो प्रेल 2018 के मुकदमों के लिए कहीं बार सरकार से बात ही वापिस निए उनको वापिस करा जाए भीमा को वकीलों को बहुत पैसे लगते हैं सर भीमा कवरे गाओं में तीन जार लोगों पर मुकदमे हुए थे महाराष्ट में वह वापिस निए फूने में दिकसा वूमी जो हमारा गोरव है उसका वाँ पार्किंग बना के उसको अफमानित किया जा रहा है इसको बंद कर खाती लिए कर्मचारी लाखों कर फोर जो वहां काम करते है उनके जीवन पर सर पढ़ रहा है सहरा का में दस हजार 10 क्रोड जमा करता का लाखों क्रोड रुपय जमाय कंपनी बंद हो जाने कारण दस लाग से ज़्याद आज़ंट वेरोजगार हो रहे हैं नोकरी कहीं है न भुगतान ना होने कारण जमा करतों के द्वारा आजेंट पर जबस्ती भुगतान कराने का दबाव बना जा रहा है जिसके कारण पांच जार से ज्यादा आजेंटों ने आत्मत्या कर ली है सभापती मोदे उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा सूबा है उसको इस चंद सरकार दे रही है लेकिन जीवन जीने के लिए काफी नहीं है और भी बुनियादी स्युदाव की पढ़ते हैं रिज्जत की जिंदगी चाहिए उसके लिए सरकार के पास कोई उपाय नहीं है यूपी जब एक बड़ा राज्य है लेकिन यूपी में भाजपा सरकार की विकासगती बहुत धिमी है हमारी सरकार से केंदर की सरकार से मांगा हमें यूपी की सरकार की चिंता नहीं है लेकिन यूपी की जनता की चिंता है मैं मांग करता हूँ कि यूपी को चार भागों में विवाजित किया जाए डाक्टर बावा साम बेटकर ने कहा था 1995 में उनकी बुक है Thoughts of Logistic State किताम में गाता राज्य इतना छोटा होगा राज्य की परगती उतनी होगी जनता को रोजगार मिलेगा और जनता का जीवन संपन होगा मोदे एक बाद मुझे आपसे कहनी है आपने भी ये विशे उठाया था जब आप अपनी बात रख रहे थे सदूल काश के साथ जो धोका गया गया सुप्रिम कोट के जरिए आप इस बात को इस तरह समझें डेट साल पहले मैंने मांग की थी अगर इतना हीतेसी हमारे लोग होते तो जब EWR 10% दे सकते हैं तो 5% सदूल काश के उन जातियों को दिया जा सकता था लेकिन दर्शंकल पर इच्चा सकती नहीं है गरीबों के उत्थान की साथ-साथ OBC के जातिया उनको भी दिया जा सकता था ये जो हमारे साथ खेल किया गया है ये खेल जो है इसमें बहुत गुस्सा है सरकार को संग्यान लेना चाहिए और सत्ता और विपक्स दोनों जो है अपना स्टेंट किलियर कर दें क्योंकि दली समाज, आदिवासी समाज इसको देख रहा है वो भूलेगा नहीं जो उनके गले काटने काम करेगा पर हमने हमारी मांग है थी कि सरकार स्टेंट किलर कर दे तब भी सुनवाई नहीं की गई जब मंतरी बोलने आए तो हमने उनसे कहा कि हमें कुछ इंफोर्मेशन चाहिए उस पर बात नहीं हुई सवाल ये सर एक गोल्ड हमारे लिए आ रहा था और जब ये गोल्ड आता देश गोर्वानमीत होता और क्या वेवस्ता थी सर कि उसका वेट बढ़ गया पता है नहीं लगा सिस्टम के लोगों को क्या वेकूपी की गई है ये ये सोच रहे का भी से है सर ये बहुत बैत्व उने देश की बेटी का मामला है ये हर्याना की बेटी नहीं है सर वो एक जात की बेटी नहीं है वो हमारी बेहन है देश की बेटी है और आपने क्या की हर्याना के साथ आपने हर्याना का बजट कम किया जबकि सबसे ज़्यादा मैडल हर्याना लेके आता है ये गलत है सर ये धोका है हमें इस बात की तकलीब है कि विनेश जो है देश का नाम गोरवानीत करती इस देश का नाम बढ़ाती लेकिन आज जो है अपमान का सामना करना पड़ा है जब हमारे इतों की बात होगी हम जो है समझोता कर सकते हैं लेकिन जब देश के इतों की बात होगी बावसांबेट करन कि आपने कोई इससे जाव आपको दे देंगे लेकिन आपको चाहिए कि इस मुहामने को समालते और देश का सम्मान बढ़ाते आपने लापरवाई बढ़ती इसका खामेजा में उगतना पड़ा मैं आपसे आगरे करूंगा थैंक यह वो बेटी देश लोटे सर जब वो बेट